Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे कटहल की सब्ज़ी और ये कटहल की सब्ज़ी आप देख सकते हैं कितना टेस्टी बना है। इसको खाने के बाद आप भी मटन खाना भी भूल जाएंगे। बहुत ही टेस्टी बना है। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम कटहल लिया है और इसको मैंने बाज़ार से ही ऐसे कटवा करके लाया था। और अब हम इसको धो लेंगे अच्छे से और कोई भी बर्तन में डाल देंगे। तो यहाँ मैंने भगोना लिया है और इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे तेल। तेल डालने से इसका जो ग्लू होता है वो बर्तन में चिपकता नहीं और नमक हल्दी डालने से हल्दी से ये होगा कि कलर आपका बढ़िया रहेगा, जो काला हो जाता है ना वो ऐसा नहीं होगा। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए उबाल लेंगे। तो पहले मैंने यहाँ पर हाई कर दिया है ताकि उबाल आ जाए। जैसे ही उबाल आ जाएगा हम इसको मीडियम पे कर देंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, एक बड़े साइज़ का टमाटर है, चार हरी मिर्च है, 10 से 15 लहसुन की कली, इन सबको हमें पीसना है। और यहाँ पर देखिए कटहल भी बॉयल हो चुका है, 10-12 मिनट हो चुका है। तो कटहल देखिए काफ़ी अच्छे से गल गया है। तो जो हमने नमक डाला था ना उसकी वजह से ये जल्दी गल जाता है। और हल्दी डालने से देखिए कलर बढ़िया आता है। अगर इसको हम बिना हल्दी का उबालते हैं तो थोड़ा सा काला सा हो जाता है, अच्छा नहीं लगता देखने में। बाकी आपकी चॉइस है, आप इसको सिर्फ नमक डालकर भी उबाल सकते हैं। तो हम इसको निकाल लेते हैं। गैस ऑफ कर दिया मैंने। पानी में से इसको हम फटाफट निकाल लेंगे, पानी में छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये बहुत सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा। और ये जो आप देख रहे हैं पानी, जो नमक हल्दी वाला पानी है ना, आप इसको चाहे तो करी में यूज कर सकते हैं, जो ग्रेवी बनाएंगे ना हम उसमें आप यूज कर सकते हैं, या आप चाहे तो इसको फेंक भी सकते हैं। तो मैं तो इसको ग्रेवी में ही डालूँगी, तो क्योंकि ये पानी कोई ख़राब पानी नहीं है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी है। और इसके बाद हम यहाँ पर पीस लेते हैं सारी चीज़ों को। तो सब चीज़ों को एक साथ ही पीस लेना है और बहुत ही बढ़िया से इसका पेस्ट बना लेना है, काफ़ी अच्छे से स्मूथ पीसना है। और लीजिए यहाँ पर प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट यहाँ पर तैयार है। काफ़ी बढ़िया से मैंने पीस लिया है। और एक बड़ा वाला प्याज को यहाँ पर मैंने बारीक काट लिया है। तो अब हम चलते हैं सब्जी बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रखा है, गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे और दो बड़ा चम्मच इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो इसको हम सरसों के तेल में ही बनाएंगे क्योंकि सरसों तेल में ज़्यादा टेस्टी बनता है। और सबसे पहले हम कटहल को फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने डाल दिया है तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद हम सारा कटहल यहाँ पर डाल देंगे और हाई फ्लेम पे इसको चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि ये हल्का सा ब्राउन हो जाए। इसको बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है कलर को, बस हल्का हल्का सा ब्राउन करना है।
तो चार पाँच मिनट का टाइम लगेगा। तो इसको इस तरह से उलट पुलट करके अच्छे से फ्राई कर लीजिए। और अभी कटहल का सीज़न है ना तो काफ़ी टेस्टी लगता है इसका सब्ज़ी खाने में। अगर बिना सीज़न का जब मिलता है तो उस टाइम इतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन अभी सीज़न चल रहा है, अभी ये छोटे छोटे से कटहल आ रहे हैं ना, बहुत ही टेस्टी लगता है इसका सब्ज़ी। तो यहाँ पर देखिए कटहल काफ़ी हद तक फ्राई हो गया है और जो नहीं हुआ उसको मैंने उलट पुलट कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गया, इससे ज़्यादा फ्राई हमें नहीं करना है। अब हम इसको निकाल लेंगे तेल में से। और इसमें काफ़ी सारा तेल बचा हुआ है तो इसी में हम इसका ग्रेवी बनाएँगे। पहले हम सारा निकाल लेते हैं। और जो ये छोटे छोटे से दिख रहे हैं ना, कटहल के बीज वगैरह, ये भी आपको निकाल लेना है, क्योंकि ये इसमें जलता रहेगा ना तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। और इसमें हम वापस से एक चम्मच तेल और डाल देंगे और एक तेज़पत्ता डाल देंगे, दो सूखी लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच जीरा। सारी चीज़ों को पकने देंगे, यहाँ पर हल्का सा ब्राउन होने देंगे। और मैं इसको सरसों तेल में बना रही हूँ। सरसों तेल में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप जो भी तेल खाते हैं उसमें बना सकते हैं, लेकिन मेरा सजेशन है कि आप इसको सरसों तेल में ही बनाना। इसके बाद हम डालेंगे इसमें प्याज। प्याज को अच्छा ब्राउन होने तक पकाना है तो नमक डाल देते हैं ताकि जल्दी से गल जाए। अभी हल्का सा प्याज भुन चुका है तो यहाँ पर हम इसमें नमक डाल देते हैं ताकि जल्दी से प्याज गल जाए। और हाई फ्लेम पे ही पकाएँगे, प्याज को भी कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि जले ना। और लीजिए यहाँ पर प्याज भी काफ़ी अच्छे से ब्राउन हो चुका है। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन का। और अब हम इसको चार पाँच मिनट तक पकाएँगे ताकि ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं इसमें पानी है ना, और थोड़ा सा इसको पकाना भी है। तो यहाँ देखिए काफ़ी हद तक ये सूख चुका है मतलब आधा पानी इसका ख़त्म हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को लो करेंगे और इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। तो सबसे पहले दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और इसके बाद एक छोटी चम्मच गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चम्मच और हल्दी पाउडर हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच। हल्दी वाला पानी भी हम इसी में डालेंगे तो हल्दी थोड़ा कम ही इस्तेमाल कीजिएगा। सारे मसाले को मिला देंगे और मसाले को खूब अच्छे से भूनेंगे दो मिनट तक। मैंने गैस के फ्लेम को लो ही कर रखा है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच मलाई। ये मलाई वो है जो हम घी बनाने के लिए स्टोर करते हैं ना वो। इससे काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है, ये आप ज़रूर डालना। बाकी ताज़ी मलाई भी हो तो वो भी आप डाल सकते हैं।
ये तीन चार दिन पहले का मलाई है जो हम इकट्ठा करते हैं ना घी बनाने के लिए। अब हम इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से और मलाई को हम मेल्ट होने देंगे। तो यहाँ देखिए मलाई काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो गया ना तो इसकी वजह से थोड़ा सा मसाले का टेक्सचर देखिए काफ़ी अलग हो गया अच्छा दिख रहा है, काफ़ी बढ़िया स्मूथ दिख रहा है। मसाले को खूब अच्छे से भूनना है, देख रहे हैं आप कढ़ाई ये छोड़ने लगा है और मसाला काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। इसके बाद डाल देना है इसमें कटहल और कटहल और मसाले के साथ इसको ना दो मिनट तक पकाना है लो फ्लेम पे, ताकि मसाले का फ्लेवर ना कटहल के अंदर तक जाए। बहुत टेस्टी बनता है इस तरह से कटहल की सब्ज़ी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही यूनिक तरीका मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पर। तो यहाँ देखिए दो मिनट हो चुका है, इसके बाद हम डालेंगे इसमें पानी। तो सबसे पहले मैंने मिक्सर जार को धो करके डाल दिया है, इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हल्दी वाला पानी था वो। तो ये लगभग डेढ़ गिलास पानी है तो मैं यहाँ पर सारा ही डाल दूँगी। आप अपने हिसाब से जितनी ग्रेवी आपको चाहिए, अगर आपको कम ग्रेवी चाहिए तो आप कम डाल सकते हैं पानी, या ज़्यादा चाहिए तो ऊपर से आप और पानी डाल सकते हैं। अब हम इसको उबाल आने देंगे और 10-12 मिनट के लिए पकाएँगे लो फ्लेम पे। तो यहाँ पर देखिए 10-12 मिनट हो चुका है, मैंने इसको लो फ्लेम पे छोड़ दिया था 10-12 मिनट के लिए और इसका ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और यहाँ पर कटहल की सब्ज़ी तैयार है। अब हमें इसमें कुछ नहीं करना है। और देखिए यहाँ पर कटहल भी काफ़ी बढ़िया तरह से गल गया है और ग्रेवी थोड़ा सा पतला दिख रहा है, ये ठंडा होने के बाद गाढ़ा हो जाता है। और लास्ट में यहाँ पर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच रोस्टेड कसूरी मेथी। इसको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया था पाँच दस सेकेंड के लिए और इसको हम क्रश करके डालेंगे। और देखिए अब इसका सब्जी का टेक्सचर देखिए, कलर देखिए कितना बढ़िया आया है ना। इसके आगे मटन चिकन भी फेल, इसको खाने के बाद कोई भी मटन चिकन खाना भी भूल जाएगा। ये सब्जी इतना ज़्यादा टेस्टी है ना, मटन को भी फेल कर देगा। बहुत ही स्वादिष्ट बना है। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।